हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज फिर से मैं आप सभी के लिए एकदम नई और कुरकुरे नाश्ते की recipe लेकर आई हूँ। घर में कोई भी पार्टी हो या फिर बच्चों के लिए कुछ चटपटा और स्पेशल बनाना हो तो इस recipe को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और यदि आप हमारे वीडियोस को फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे पेज Rekha ki rasoi को फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए आज की सुपर टेस्टी मज़ेदार और कुरकुरे नाश्ते की recipe मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। तो आलू की क्वांटिटी आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मैं इस नाश्ते को चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, जिसके छिलके को मैं पीलर की हेल्प से छील ले रही हूँ। तो छिलके को हमें अच्छे से छील लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें मैंने पानी डाल रखा है और इसमें ग्रेटर की हेल्प से आलू के लच्छे को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मीडियम वाला कद्दूकस करने वाली मशीन ली है और इसे आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू हमारे अच्छे से कद्दूकस हो चुकी है। तो यहाँ पे आलू को ना डायरेक्ट मैं पानी में ही कद्दूकस कर रही हूँ, इससे आलू हमारे काले नहीं पड़ते हैं। अब तीन से चार बार इसे साफ़ पानी से धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च हो वो निकल जाए और उसके बाद इसमें एक्स्ट्रा पानी डालकर हम इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चावल को दो घंटे पहले भिगो करके रख दिया था और दो घंटे में ही हमारी चावल बहुत अच्छे से यहाँ पे भीग चुकी है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक ग्राइंडिंग जार और इसमें हम अपने भीगे हुए चावल को डाल देंगे। तो हमें चावल ऐड करना है और थोड़ा सा मैं यहाँ पे पानी भी ऐड कर रही हूँ। आधा कप के जितना मैंने पानी ऐड किया है। चार से पाँच कलियाँ मैंने यहाँ पे लहसुन की ली है, एक हरी मिर्च ले रही हूँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद इसे एकदम स्मूथ सा पेस्ट हमें तैयार कर लेना है। थोड़ा सा मिक्सर को ज़्यादा मैंने चलाया ताकि एकदम से स्मूथ सा बैटर हमारे ये बन करके तैयार हो चुका है। यदि आप यहाँ पे लहसुन वगैरह नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब यहाँ जार में मैंने आधा कप के जितना पानी धो धा करके इसमें डाल दिया है। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ चार बड़े चम्मच सूजी, यानी कि यहाँ पे मैंने वन बाई फोर्थ कप सूजी लिया है। तो सूजी हमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना, सिर्फ मैंने चार चम्मच ही ऐड किया है। साथ ही में यहाँ पे डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बाकी कोई भी चीज़ अभी हमें इसमें ऐड नहीं करना है। अब सारी चीज़ों को ना स्पून की हेल्प से या विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसे फेंटने में हमें दो से तीन मिनट लग जाएँगे और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसे ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जैसे ये रिबन के जैसे एकदम से गिरनी चाहिए। अब यहाँ पे मैं इसे एक्स्ट्रा दो से तीन मिनट फिर से फेंट ले रही हूँ ताकि हमारे जो बैटर है ना एकदम से फ्लफी हो जाए। अब यहाँ पे गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक टेबल स्पून तेल डाला है। इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच साबुत जीरा, चौथाई चम्मच अजवाइन, चार से पाँच कलियाँ मैंने लहसुन की ली है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, एक सूखी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। अब थर्टी सेकेंड के लिए इन सारे मसालों को अच्छे से चटकने देंगे। जब अजवाइन और जीरा अच्छे से चटक जाएंगे ना तो इससे इसमें बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी सी चटनी इस नाश्ते के लिए। यहाँ पे मैंने कुछ स्लाइसेस प्याज के ऐड किए हैं। यदि आप प्याज और लहसुन नहीं खाते तो आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें यहाँ पे भुन चुकी है तो मैं यहाँ पे एक लाल वाले टमाटर को चॉप करके डाल रही हूँ। तो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे बड़े-बड़े ही पीसेस रखे हैं, ज़्यादा बारीक मुझे कट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब दो से तीन मिनट तक यहाँ पे सारी चीज़ों को भून लेंगे। और यहाँ पे देखिए प्याज टमाटर जो है ना यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो तीन से चार मिनट तक मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक मिक्सर जार में। तो यहाँ पे जिसमें मैंने चावल को पीसा था ना, उसी जार में मैं यहाँ पे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सारी चीज़ों को निकाल लेती हूँ। अब इस भुने हुए टमाटर प्याज को अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब वापस से मैंने इसी कढ़ाई में एक टेबल स्पून के जितना तेल ले लिया है। तो अब मैं यहाँ पे अपने नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ। इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चने की दाल, एक बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ऐड किया सफ़ेद वाली तिल और हाफ टी स्पून ऐड करेंगे सरसों। साथ ही में ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक से चॉप करके लिया है। अब सारी चीज़ों को थर्टी सेकेंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को मैंने हाई ही रखा और हाई फ्लेम पे इसे भूनेंगे ना तो इसमें अच्छा सा क्रंचनेस आएगा। अब सारी चीज़ें भूनने के बाद मैंने यहाँ पे आधा बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे सारी चीज़ें भून चुकी है तो यहाँ पे क्या करेंगे ना कि आलू के लच्छे को पानी से निकाल करके अच्छे से हाथों में दबाते हुए निचोड़ लेंगे और इसे भी इसी तड़के के साथ डाल देंगे। अब यहाँ पे डेढ़ से दो मिनट तक हमें इस आलू को भूनना है। बस इतना ही हमें इसे फ्राई करना है जिससे आलू में जो है ना अच्छे से ट्रांसलूसेंट हो जाए, यानी कि एकदम से ट्रांसपेरेंट जैसी हमारी ये आलू तैयार हो जानी चाहिए। तो एक से डेढ़ मिनट तक इसे भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि आलू के लच्छे जो है बहुत ही बारीक है और ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाते हैं। वैसे आप हमारी वीडियो को, हमारी रेसिपीज़ को कहाँ से देख रहे हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा ताकि मैं भी जान सकूँ कि कहाँ कहाँ से आप लोग हमारी वीडियो को देखते हैं। और यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए दो से दो मिनट हो चुके हैं और हमारे आलू अच्छे से यहाँ पे भून चुके हैं। तो यहाँ पे जो मैंने चावल और सूजी को मिक्स करके रखा था ना, उसे इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे सबसे ख़ास बात, यहाँ पे फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई रखना है और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे पाँच से छः मिनट तक कुक करना है। इसे चलाने से हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है क्योंकि यहाँ पे जो चावल है ना बहुत ही जल्दी तले में चिपक जाएगी और ये जो बैटर है नीचे से जल भी सकता है।
तो इसे हमें लगातार चलाते हुए ही कुक करना होता है और इसे कुक होने में बस पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे लगातार चलाते हुए मैं पका रही हूँ और आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना बहुत ही जल्दी चेंज होने लगती है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये एकदम से डो के फॉर्म में ना आ जाए। और आप यहाँ पे देख सकते हैं थोड़े से ना ये नीचे से चिपकने लगी है और जैसे जैसे ये ठीक होने, होते जा रही है तो मतलब इसे चलाने में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, बट हमें रुकना बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे मैं आपको पूरी वीडियो ही शेयर कर रही हूँ, कट मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है। और आप धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम से ये डो के फॉर्म में आ चुकी है, यानी कि ये पैन को छोड़ने लगा और जैसे जैसे मैं इसे चला रही हूँ एकदम से इकट्ठा होते जा रहा है। तो बस इसी स्टेज पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे दो से तीन बार इसी तरीके से मिक्स करते हुए चला लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देते हैं जब तक मैं यहाँ पे अपनी चटनी को तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे चटनी के लिए मैंने जो भी चीज़ें पका करके रखी थी ना, इसमें डालेंगे थोड़ी सी इमली के पल्प और दो चम्मच मैंने यहाँ पे एकदम से ठंडा पानी लिया है और इसे स्मूथ से पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही बेसिक सी चटनी है, बट खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। आप इसे किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मैंने इसमें कोई भी स्पेशल चीज़ों का यूज़ भी नहीं किया है, बहुत ही बेसिक सी चटनी है। और ये लीजिए बहुत ही फटाफट से हमारी ये चटनी तैयार हो चुकी है। तो अब इसे भी मैं रखती हूँ साइड में। आप चाहें तो इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, बट मैं इसे ऐसे ही यूज़ करूँगी। अब यहाँ पे देखिए हमारा ये जो डो है ना अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसे अच्छे से एक से दो मिनट के लिए मसल लेंगे, जिससे ये और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाए और हमारा जो नाश्ता बने ना एकदम से फ्लफी बन करके तैयार हो। तो इसे मैंने दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट सा हमारा ये डो तैयार हुआ है। अब हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और अब हम इसकी नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। तो नाश्ते की जो साइज़ है ना, आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा जैसे भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़े बड़े साइज़ के इस नाश्ते को बना रही हूँ ताकि देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी। तो जितने बड़े जो हम लोग पराठे के लिए जो लोई लेते हैं ना, बस उतनी बड़ी मैंने यहाँ पे इसकी पेड़े कट किए हैं और बहुत ही सिंपल से मैंने इस नाश्ते को बनाया है। ये देखिए इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं रहते हैं, बहुत ही अच्छे से हमारे ये नाश्ता बन करके तैयार हो जाता है। और फ्रेंड्स इस तरीके से आप इस नाश्ते को एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अलग तरह का ये नाश्ता है और बनने के बाद इतना ज़्यादा ही क्रिस्पी लगता है ना कि बस आप खाएंगे ना तो खाते ही जाएंगे, रुकने का तो मन ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैंने सारे नाश्ते को बना लिया है और इधर मैंने तेल भी अच्छे से गर्म कर लिया है और तेल एकदम धुआंधार गर्म होना चाहिए। उसके बाद फ्लेम को मैंने मीडियम टू हाई कर दिया है और यहाँ पे मैंने अभी चार नाश्ते को डाला है और दो मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद क्या करेंगे ना कि एक स्पून की हेल्प से इस तरीके से इसके ऊपर तेल को हम डालते जाएंगे। तो जैसे जैसे इस पे आप गर्म तेल को स्पून से डालते जाएंगे ना तो आपका जो नाश्ता है एकदम से फुला फुला और एकदम से फ्लफी बन करके तैयार होगा।
तो इस स्टेप को आपको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। तो इस तरीके से आप गर्म तेल को नाश्ते के ऊपर डालते जाइएगा और बहुत ही जल्दी आप देख रहे हैं ना कितने अच्छे से हमारे ये नाश्ता एकदम से फुला फुला बन करके तैयार हुआ है। और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे, पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है, बट उसके बाद ये जो नाश्ता है ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। और जैसे ही आप इसकी एक बाइट खाएंगे तो बस आपको रुकने का तो मन ही नहीं करेगा। आपके घर पे कोई भी छोटी मोटी पार्टी हो या शाम की कोई evening snacks खानी हो तो आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप इसे मॉर्निंग breakfast में, Evening breakfast में, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए या किसी भी मेहमान के लिए आपको नाश्ता बनाना हो ना तो आप फटाफट से इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए मैंने सारे नाश्ते को फ्राई कर लिया है और देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ये क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा एकदम लाइट वेट हमारा ये नाश्ता बना है और इसे जब आप खाएंगे ना तो कोई भी समझ ही नहीं पाएगा कि ये किन चीज़ों से बनी है। तो आइए मैं आपको इसकी क्रिस्पनेस दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनी है और एक एक नाश्ता जो है ना एकदम से फ्लफी, एकदम लाइट वेट, यानी कि बादल की तरह आप कह सकते हैं, इतनी ज़्यादा ये हल्की बन करके तैयार हुई है। तो बस सारे टिप्स और ट्रिक को फॉलो करते हुए आप इस नाश्ते को ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की recipe आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। और ये देखिए जब मैं इसे एक नाश्ते को तोड़ रही हूँ ना तो अंदर से एकदम से ये लाइट वेट है और इस चटनी के साथ तो बस इस नाश्ते का मज़ा ही एकदम से चार गुना बढ़ जाता है। तो इस तरीके से आप भी इस नाश्ते को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और यदि recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.